अब ऐसा है कि किसी का भी नामकरण तभी किया जाता है जब उसकी आवश्यकता हो, उसको पुकारना हो, उसको बुलाना हो, और एक पहचान उस स्थान को मिल जाती है हमारे नाम देने के कारण। अब आप देखें, चूँकि वो मुख्य मंदिर के नीचे का जो भाग है उसको तल घर कहा जा रहा है, तलगृह कहा जा रहा है, या भूतल कहा जाए, भूतल भी कहा जाता है नीचे के भाग को। तो भूतल होगा, मध्य भाग होगा, उच्च भाग होगा, शिखर भाग होगा, इस तरह से इसके लिए शब्द हैं, शब्द प्रयोग किए जाते हैं। तो मुझे लगता है कि इसके लिए भूतल कहने से ज़्यादा जो कहा जा रहा है तल घर, तल घर या तलगृह, तो तलगृह और गर्भगृह एक लगभग लगभग माने उनके उच्चारण में समानता मिल रही है, तो अच्छा रहता है। और यही होगा, इसको तलगृह ही कहा जाना चाहिए। इसमें सुविधा है, सबको सुविधा है और इसमें कोई आपत्ति भी नहीं है। शब्द शुद्ध है, उसका अर्थ भी शुद्ध है। स्वतः और शीघ्रता से किसी वस्तु का बोध हो जाए, यही तो संज्ञा का काम है। संज्ञा इसीलिए किसी चीज़ की है कि उससे हमको आसानी से समझ मिल जाए, पहचान मिल जाए। तो मुझे लगता है कि यह रखना चाहिए। तलगृह बहुत बढ़िया शब्द है।